मेडिसिन और हेल्थ से संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें MirzaAsfak के चैनल को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे furosemide के बारे में, जानेंगे डिटेल में इसके यूजेस के बारे में, साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या है, डोज कितनी मात्रा में लेनी चाहिए, किस किस व्यक्ति को यह टैबलेट नहीं लेनी चाहिए। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले furosemide के जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। Furosemide एक डायूरेटिक है जो sulphonyl derivative होता है। यह माइल्ड एंटी हाइपरटेंसिव के रूप में भी काम करता है। Furosemide हमारे शरीर में एक्सेस साल्ट के एब्जॉर्प्शन को रोकता है और इस एक्सेस साल्ट को यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर निकालता है। यह इंजेक्शन फॉर्म तथा टैबलेट दोनों फॉर्म में मिल जाता है, लेकिन इस वीडियो में हम लोग टैबलेट फॉर्म के बारे में बात करेंगे। इसके स्ट्रेंथ की बात करें तो यह 20 मिलीग्राम, 40 मिलीग्राम, 80 मिलीग्राम और 100 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में मिल जाती है। Furosemide अपने जेनरिक नाम से मेडिकल स्टोर पर तो मिलती ही है, इसके अलावे जो सबसे पॉपुलर ब्रांड नेम है वह है lasix tablet. अब जान लेते हैं इसके यूज़ के बारे में कि इसे किन किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है। तो मुख्यतः इसका यूज एडिमा यानी सूजन को ठीक करने के लिए किया जाता है। एडिमा जिसमें फ्लूइड रिटेंशन होने के कारण हाथ पैर में सूजन हो जाती है। acute pulmonary edema यह एक बीमारी है जिसमें लंग्स यानी फेफड़ा में पानी भर जाता है, तो इस समय भी frusemide tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है। cerebral edema एक बीमारी है जिसमें मस्तिष्क में फ्लूइड भर जाता है, तो इसमें भी यह टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। Hypertension यानी अगर किसी पेशेंट का blood pressure बढ़ा हुआ रहता है तब भी इस टैबलेट को दी जाती है। hypercalcaemia यानी अगर किसी व्यक्ति में कैल्शियम रेंज नॉर्मल रेंज से ज़्यादा हो तो भी इस टैबलेट को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। इन सब यूज़ के अलावे भी हो सकता है डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इसका अन्य कंडीशन में भी यूज़ करे। अब यूज जानने के बाद जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसका डोज पेशेंट के सीवियरिटी और एज के अनुसार डिसाइड की जाती है, लेकिन इसका कॉमन डोज है 20 मिलीग्राम से 40 मिलीग्राम प्रतिदिन ली जाती है। इस टैबलेट को खाने के बाद या खाने से पहले कभी भी ली जा सकती है। Furosemide की मैक्सिमम डोज 600 मिलीग्राम प्रतिदिन होती है। ध्यान रहे, डॉक्टर जितनी मात्रा में आपको प्रिस्क्राइब करे उतनी ही डोज लेनी चाहिए।
यह टैबलेट 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में नहीं दी जाती है। यह टैबलेट 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों में ही दी जाती है। इस टैबलेट को लेने पर पोटेशियम भी यूरिन के थ्रू बाहर निकलने लगते हैं, जिससे बॉडी में पोटेशियम की कमी हो जाती है। इसलिए इस टैबलेट के साथ पोटेशियम की सप्लीमेंट टैबलेट भी दी जाती है। अब जान लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में। तो व्यक्ति में कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज हो सकती है, किसी किसी को डायरिया यानी दस्त हो सकती है, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख की कमी हो सकती है, डिजीनेस यानी चक्कर आ सकता है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो सकता है और लंबे समय तक इस टैबलेट को यूज़ करने पर हियरिंग लॉस यानी सुनने की क्षमता खो सकते हैं। इसलिए इसे डॉक्टर के प्रॉपर गाइडेंस में ही लेनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं किन किन व्यक्तियों को यह टैबलेट नहीं लेनी चाहिए या अगर उन्हें ऐसी समस्या हो तो डॉक्टर को ज़रूर बतानी चाहिए। तो अगर कोई व्यक्ति सल्फा ड्रग्स या frusemide से पहले कभी एलर्जिक हुआ हो, या अगर कोई लीवर या किडनी डिजीज से ग्रसित हो, या जिसका प्रोस्टेट बढ़ा हुआ हो, या जो गाउट यानी गठिया का मरीज हो, या अगर आप डायबिटीज़ यानी मधुमेह रोग से ग्रसित हो तो इस टैबलेट को न लें या अपने डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर बताएं। ये थी जानकारी frusemide के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।